नमस्कार किसान भाइयों, ग्रेप मास्टर यूट्यूब चॅनेल में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम मित्रों बात करेंगे एक ऐसे फसल की जिसकी हमें ज़रूरत है, जिसका रकबा बढ़ाने की ज़रूरत है, और वो है तिलहन वाली फसलों में मूंगफली की। आपको पता है कि हमारे देश में जो तेल की ज़रूरत होती है वो पूरी नहीं होती, हमें बहुत बड़े मात्रा में तेल का आयात करना पड़ता है, जिसके वजह से हमारा काफ़ी फॉरेन एक्सचेंज जो है, विदेशी जो मुद्रा है वो हमारी खर्च होती है। और इसलिए हमारी कोशिश ये रहती है कि किसानों को प्रोत्साहित करें तेल वर्गीय फसलें लेने के लिए। सबसे अच्छा तेल मूंगफली का होता है और मूंगफली की फसल लेने के बाद में हमारी जो खेत की मिट्टी है या खेत है उसका भी अच्छा स्टेटस बनता है, उसमें जो आगे आने वाली फसल है वो बहुत अच्छा उपज करती है। इसके लिए हमको मूंगफली के फसल को लेना भी ज़रूरी है। मित्रों, आप जो प्रजाति है इसकी, तो कई प्रजाति इसमें है जो आपके विभाग के लिए जो सिफारिश प्रजाति है उसका बीज लीजिए। इसके बीज का अंकुरण आप जांच कर लीजिए, जिससे कि आपके फसल में कोई गैप या कोई ऐसा खाली जगह नहीं रहेगी जहाँ पे फसल ना हो, क्योंकि किसी भी फसल का उत्पादन या उपज जो बनती है वो बनती है प्लांट पॉपुलेशन से। तो इसके लिए आपको उसका ध्यान रखना चाहिए कि अच्छे जर्मिनेशन वाला ही बीज प्रयोग में लाया जाए। और दूसरा, इसका बीज प्रक्रिया करना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे किसान भाई इसको भूल जाते हैं, लेकिन इसका राइजोबियम से बीज प्रक्रिया करें, इसके लिए बहुत अच्छे अभी बीज प्रक्रिया करने के लिए प्रोडक्ट्स उपलब्ध है। दूसरा इसका एक प्रमुख कारण है कि इस जो भी मूंगफली की फसल है या तेल वर्गीय फसल है, इसको और ये मूंगफली तो ऐसी है जो उसमें जिसमें प्रोटीन्स और तेल दोनों हमको मिलते हैं, तो इसके लिए गंधक और कैल्शियम ये दोनों तत्वों की ज़रूरत होती है। इसलिए अगर आपका भूमि का पीएच अगर ज़्यादा नहीं है तो आप जिप्सम जिप्सम का प्रयोग कर सकते हैं, और अदरवाइज अगर आपका पीएच ज़्यादा है जिसमें आप जिप्सम नहीं डाल सकते हैं तो आपको स्प्रे के माध्यम से या छिड़काव के माध्यम से गंधक तथा कैल्शियम की पूर्ति करनी ज़रूरी है। इसको आप बहुत ध्यान में रखिए। दूसरा इसका महत्वपूर्ण है कि जब आजकल हम देख रहे हैं कि हवामान काफ़ी बदल गया है, क्लाइमेट चेंज जिसको हम कहते हैं, इसके वजह से इसमें जो आने वाले फूल हैं वो फूल एक समय नहीं आते, आगे पीछे होते हैं। जब आगे पीछे होते हैं तो उसकी जो कुछ फलियाँ पक जाती है, कुछ फलियाँ छोटी रहती है या अपक्व रहती है, इसलिए उसमें रिजेक्शन ज़्यादा होते हैं। या एक काम ऐसा करना चाहिए जिससे हमारे फसल में फूल ज़्यादा आए और एक साथ ज़्यादा ज़्यादा आए। इसलिए जब फूल आने की अवस्था आने लगे तो इसमें आपको जो ग्रोथ रिटार्डेंट्स होते हैं सीसीसी नाम के या लिहोसिन नाम से जो उपलब्ध है, इसका आप स्प्रे कर सकते हैं, एक तो फूल आने से पहले और दूसरा फूल आने के पंद्रह दिन बाद। इससे क्या होगा मित्रों कि ये जो फूलों की संख्या ज़्यादा आएगी, जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो कम हो जाएगी और ये जो फूल, अब आपको पता होगा कि ये जो फूल ग्राउंडनट के आते ऊपर, लेकिन जब इसकी पॉलिनेशन की अवस्था होती है तो ये नीचे ज़मीन में घुस जाते हैं और ज़मीन में घुसने के बाद वहाँ पे इसका फर्टिलाइजेशन होता है और मूंगफली बनती है। तो इसके लिए जब बारिश नहीं होती है, भूमि हमारी कड़क आ जाती है, तो ये आरे जिसको बोलते हैं ये अंदर नहीं घुस सकते। इसलिए हमें चाहिए कि हम कुछ ऐसा काम करें जिससे हमारी ज़मीन थो, थोड़ी सी भुरभुरी रहे और इसमें हवा का प्रमाण भी मिलता रहे। इसके लिए आजकल एक्रिसैट टेक्निक जिसको कहते हैं उसका प्रयोग हो रहा है, जिसमें हम लोग रेज बेड पर या बीबीएफ टेक्निक से मूंगफली की जो फसल लेते हैं और स्प्रिंकलर इरिगेशन का इसको आप प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि आपके ज़मीन में नमी बनी रहे और ये जो फूल जो नीचे घुस जाते हैं फली बनाने के लिए उनको कोई कोई अड़सर वहाँ ना रहे और आसानी से जा सके। दूसरा एक और जो नुकसान करने वाला जो एक है वो है वाइट ग्रब या कटवर्म, इसको हम हुमनी भी कहते हैं, कटवर्म कहते हैं, और इसके दो तीन प्रजाति इसके ऊपर काम करती है। वैसे कटवर्म की कई सारी प्रजाति है, लेकिन मूंगफली में जो करते हैं उसके लिए एक समाधान की चीज़ ये है कि उसके लिए अभी हमारे पास पर्याय आ गया है। जिस ज़मीन में पिछले साल ये इस हुमनी का या इस कटवर्म का प्रकोप हुआ है, उस ज़मीन में आप कार्बोफ्यूरान का प्रयोग, जो दानेदार कीटनाशक है उसका प्रयोग आप फसल को बोते समय कर सकते हैं। उसके साथ से अगर आपको केमिकल नहीं मिल रहा है या केमिकल आप नहीं यूज़ करना चाहते तो होकोस्टॉप नामक एक एंटोमोपैथोजेनिक निमेटोड है, सूत्रकृमि है, जिसका एक प्रोडक्ट अभी बाज़ार में उपलब्ध है, जिसको आप ज़मीन में डालेंगे, एक एकड़ में एक से दो किलो सिर्फ लगता है। गोबर के खाद, जो सड़ी हुई खाद है उसके साथ में मिला करके इसको दे दीजिए, तो ये आपके कटवर्म का अच्छा प्रबंधन कर लेता है। साथ में इसके लिए कुछ फेरोमोन ट्रैप्स है जो आप इसमें अपने फसल में लगाएंगे तो जो एडल्ट्स है, जो वयस्क है, वो इसमें अटक जाएंगे और आगे चल के इसका प्रजनन कम हो जाएगा, तो इसका प्रकोप कम हो जाएगा। मित्रों, मैं साथ में ये भी बता देता हूँ, इसकी प्रजनन जो है वो जब बारिश शुरू हो जाती है तो उसके बाद में होता है, इसलिए जो भी आपको प्रबंधन करना हो आप इस बारिश के पहले कर दीजिए, क्योंकि बाद में अगर आप करेंगे तो इसके अंडे और इसकी जो आगे की अवस्था निकल चुकी होगी और फिर आपको नुकसान कम करने में दिक्कत होगी। लेकिन आप होकोस्टॉप नामक जो एंटोमोपैथोजेनिक निमेटोड है उसका आप प्रयोग बाद में भी कर सकते हैं। उसके बाद में एक और सावधानी हमको इसमें बरतनी है, ये फसल का जो नेचर है वो ऐसा है जिसको हम विविपेरस कहते हैं। मतलब अगर मूंगफली निकालते समय या पक्को होते समय अगर इसमें बारिश हो गई तो क्या होता है कि इसके दाने अंदर ही अंकुरण शुरू कर देते हैं, जिसके वजह से इसकी जो गुणवत्ता खराब हो जाती है। इसलिए हमको कोशिश करना है कि हम हार्वेस्टिंग इसका डिले ना करें और अगर ऐसी अवस्था आ गई है हार्वेस्टिंग करने के बाद में बारिश हुई है और फसल थोड़ी सी पानी से ख़राब हो रही है तो इसको आपको अच्छी तरह से सुखाना है, पतला पतला इसको लगा करके, जिससे कि इसकी नमी तुरंत कम हो जाए और इसमें कोई अंकुरण ना हो। साथ ही साथ इसमें जो दूसरा एस्परजिलस नाम का एक फफूंद बढ़ने के गुंजाइश रहते हैं वो भी कम हो जाए, क्योंकि एस्परजिलस फ्लेवस ये ये जो फफूंद है इसमें जब लग जाता है तो इसकी गुणवत्ता खत्म हो जाती है और इसको आप कोई भी खाने में या ऑयल या तेल निकालने में दिक्कत पैदा होती है और इसको बाज़ार में अच्छा दाम नहीं मिलेगा। आप सोचेंगे कि हमारी फसल तो अच्छी है, लेकिन इस तरह का अगर फफूंद उसमें लगा हो तो इसको कोई भी ट्रेडर नहीं लेगा, कोई भी ऑयल इंडस्ट्री इसको नहीं एक्सेप्ट करेगी और निर्यात के लिए तो बिल्कुल ये प्रतिबंधित हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको करनी है। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। जब आप फसल लगाते हैं तो कीड़ों के प्रबंध के लिए आपको ट्रैप्स लगाने हैं, एफिड्स के प्रबंध के लिए आपको येलो स्टिकी ट्रैप लगाने हैं। कैल्शियम और बोरान की ज़रूरत ज़्यादा होती है, इसलिए कैल्शियम और बोरान वाले तत्वों का, सूक्ष्म तत्वों का भी आपको प्रयोग करना चाहिए। कैल्शियम और गंधक वाली खाद का इस्तेमाल ज़रूर इसमें करना चाहिए और स्प्रे करते समय आपको कार्बन डाइजिम और हेक्साकोनाजोल ये जो फफूंदनाशी है इनका प्रयोग आपको एक या दो बार ज़रूर करें, जिससे आपकी फसल अच्छी हो। और जैसे मैंने बताया, फूल अच्छा है और फलियों की संख्या बढ़े, इसके लिए आपको ग्रोथ रिटार्डेंट, लिहोसिन, सीसीसी या अन्य कई और जो उपलब्ध है उनका प्रयोग आप दो बार ज़रूर ज़रूर करें, जिससे आपके फसल की उपज यह बढ़े। यदि इस मामले में आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो आप पूछे, आप बताएंगे। हम इस विंडो में आइए, वहाँ पे अपना सवाल या अपनी समस्या डालिए, उसके ऊपर भी हम आपको समाधान करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। और ग्रेप मास्टर यूट्यूब चॅनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ग्रेप मास्टर ऐप को भी आप डाउनलोड कीजिए, जिससे इसका लाभ आप निरंतर उठा सके। बहुत बहुत धन्यवाद।